नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग कंप्लीट कर रहे थे घटना चक्र की पूरी की पूरी सीरीज और इस सीरीज में आज हम लोग बात करेंगे पॉलिटी के अंतर्गत घटना चक्र की थर्टी नंबर टॉपिक उच्च न्यायालय हाई कोर्ट। इसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे थ्योरी पर्सन की और उसके तत्पश्चात लगभग 40 के आसपास आपको एमसीक्यू भी सॉल्व करने का मौका मिलेगा। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं, लेकिन क्लास को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि घटना चक्र की पूरी की पूरी सीरीज हम लोग पैरेलल सभी विषयों को एक साथ लेके चल रहे हैं। डेली की डेली आप लोग इसे देखते रहे। तो चलिए आइए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग थ्योरी पोर्शन की। भारतीय संविधान के तहत राज्यों के न्यायिक प्रशासन में उच्च न्यायालय की स्थिति शीर्ष पर होती है। प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है, लेकिन सातवें संशोधन अधिनियम 1956 द्वारा संसद को यह अधिकार दिया गया है कि वह दो या दो से अधिक राज्यों एवं एक संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक साझा उच्च न्यायालय की यहाँ पे स्थापना कर सकती है। इसीलिए अगर बात किया जाए पंजाब हरियाणा की, तो वहाँ पे आप देखेंगे कि एक ही जो हाई कोर्ट है, उच्च न्यायालय है, दो राज्यों को मिला के, ठीक है, बीच में उसको रखा गया है। उसी तरीके से नॉर्थ ईस्ट के क्षेत्रों में भी ऐसे कुछ राज्य मौजूद हैं जहाँ पे एक हाई कोर्ट के अंतर्गत दो यहाँ पे राज्यों का साझा वहाँ पे सुनवाई होती है। भारतीय संविधान में राज्यों के लिए उच्च न्यायालय हेतु अनुच्छेद 214 से 231 में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 214 के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। अनुच्छेद 215 के अनुसार उच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा। अनुच्छेद 216 के अनुसार प्रत्येक उच्च न्यायालय मुख्य न्यायमूर्ति और ऐसे अन्य न्यायाधीशों से मिलकर बनेगा जिन्हें राष्ट्रपति समय समय पर नियुक्त करना आवश्यक समझे। अभिलेख न्यायालय होने का तात्पर्य उच्च न्यायालय के निर्णय, आदेश आदि अधीनस्थ न्यायालय के लिए बाध्यकार होंगे। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बासठ वर्ष की आयु तक पद धारण करते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधित कर अपना पद त्याग सकते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को राष्ट्रपति के आदेश से पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति ऐसा आदेश सत्र द्वारा संसद द्वारा सत्र में पारित प्रस्ताव के आधार पर जारी कर सकता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को भी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के समान प्रक्रिया तथा सिद्ध कदाचार और अक्षमता के आधार पर हटाया जा सकता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए वही योग्य है जो भारत के नागरिक है। इसमें कुछ कंडीशन है। ऐसे व्यक्ति जो उच्च न्यायालय में लगातार 10 वर्ष तक अधिवक्ता रहे हों, या ऐसे व्यक्ति जो 10 वर्ष तक न्यायिक पद धारण कर चुके हो। थर्ड, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन राज्य के संचित निधि से दिया जाता है। अनुच्छेद 223 के अनुसार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का पद रिक्त रहने पर या अनुपस्थित रहने पर कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। अनुच्छेद 226 के तहत मूल अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए रिट जारी करने की शक्ति उच्च न्यायालय को है। अनुच्छेद 227 के अंतर्गत उच्च न्यायालय उस राज्य के सभी न्यायालयों पर अधीक्षण, जिसको ठीक है सुपरिंटेंडेंस करने की शक्ति रखता है। वर्तमान में उच्च न्यायालयों की संख्या ध्यान रखिएगा 24 है। उनमें सात का क्षेत्राधिकार एक से अधिक राज्यों पर है। दिल्ली एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जिसका अपना उच्च न्यायालय है, जबकि अन्य केंद्र शासित प्रदेश विभिन्न राज्य के उच्च न्यायालयों के न्यायिक क्षेत्र में आते हैं। संसद उच्च न्यायालयों के न्यायिक क्षेत्र में विस्तार कर सकती है। सर्वप्रथम अठारह सौ बासठ में कलकत्ता, बम्बई, मद्रास उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ छियासठ ईस्वी में हुई थी। अनुच्छेद 233 के अनुसार किसी राज्य में जिला न्यायाधीश नियुक्त होने वाले व्यक्तियों की नियुक्ति तथा जिला न्यायाधीश की पद स्थापना और प्रोन्नति उस राज्य का राज्यपाल ऐसे राज्य के संबंध में अधिकारिता का प्रयोग करने वाले उच्च न्यायालय से परामर्श करेगा। अनुच्छेद 235 के तहत उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण रखता है। भारत में निवारक निरोध के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए तीन माह अवधि माने तीन माह बंदी बनाकर यहाँ पे रखा जा सकता है। लोक अदालत के माध्यम से सामान्य न्यायालयों में लंबित मामलों का दोनों पक्षों के मध्य समझौते के आधार पर निपटारा किया जाता है। इसमें दीवानी मामलों के साथ कतिपय आपराधिक मामलों पर अर्थात फौजदारी मामलों पर भी विचार किया जाता है। लोक अदालतों में वर्तमान या सेवानिवृत्त न्यायिक अधिकारी अथवा विधिक ज्ञान रखने वाले व्यक्ति पीठासीन अधिकारी होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है पीठासीन अधिकारी। ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के तहत ग्राम न्यायालय को सिविल तथा आपराधिक दोनों ही मामलों की सुनवाई का अधिकार देता है।
अब हम बात करते हैं यहाँ पे 40 के आसपास एमसीक्यू को यहाँ पे, ठीक है, सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। पहला, निम्नलिखित में से भारत में एक उच्च न्यायालय के बारे में क्या सही नहीं है? कह रहा है कि द्वितीय अपील उच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में आता है, बिल्कुल सही है। उच्च न्यायालय के प्रत्येक न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, यह भी बिल्कुल सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल करता है। अब जब ऊपर न्यायाधीश ही यहाँ पे, ठीक है, राष्ट्रपति जब करता है तो यहाँ पे राज्यपाल है, अर्थात यही गलत है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते भत्ते दिए जाते हैं, कहाँ से ये दिए जाते हैं? तो राज्य की समेकित निधि से ये सब दिया जाता है। उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज को पेंशन कहाँ से दी जाती है? पेंशन दी जाती है यहाँ पे भारत की संचित निधि से ये सारी पेंशन दी जाती है। उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? यहाँ पे 62 यहाँ पे रखा गया है। उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ वर्ष है। संविधान के अनुच्छेद 217 सब आर्टिकल वन में पंद्रहवें संविधान संशोधन उन्नीस उस समय तब साठ वर्ष थी, उसके द्वारा यह उम्र सीमा निर्धारित कर दी गई और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ से बढ़ाकर पैंसठ वर्ष करने हेतु एक सौ चौदहवा संविधान संशोधन विधेयक संसद के यहाँ पे विचाराधीन है। अर्थात वर्तमान में कितना है? तो 62 वर्ष। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भारत में 25 उच्च न्यायालय है, गलत है। पंजाब, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का एक ही सामूहिक उच्च न्यायालय है, बिल्कुल करेक्ट है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का स्वयं का उच्च न्यायालय, बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ए। तो टोटल यहाँ पे न्यायालयों की संख्या यहाँ पे ध्यान रखिएगा 24 है। नेक्स्ट, भारत में उच्च न्यायालयों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देश में 18 उच्च न्यायालय है, गलत है। उनमें से तीन का क्षेत्राधिकार एक से राज्य से यहाँ पे अधिक पर है, गलत है। किसी भी संघ राज्य क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय यहाँ पे नहीं है, ये भी गलत है, दिल्ली में ऑलरेडी है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की यहाँ पे बासठ वर्ष की उम्र तक पद यहाँ पे धारित करते हैं, ये करेक्ट स्टेटमेंट है, इसीलिए यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ डी। भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या यहाँ पे कितनी है, अभी हम लोगों ने देखा हुआ था। देखिए यहाँ पे प्रश्नकाल के दौरान भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या 21 थी, जबकि वर्तमान में 24 यहाँ पे उच्च न्यायालय है। इसको 2008 में पूछा गया है, तो उस समय के अनुसार ठीक है अगर देखा जाए यहाँ पे तो यहाँ पे ठीक है स्टार इसको मार्क कर दिया गया है, यूपी लोअर में यहाँ पे पूछा गया है। नेक्स्ट, जब किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश प्रशासनिक हैसियत से काम करता है, जब प्रशासनिक हैसियत से काम करता है तो वह अधीन होता है किसके? उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश में से किसी भी रिट अधिकारता के। करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ए, ध्यान रखिएगा ए। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय का परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आते हैं। परमादेश आप लोगों ने ठीक है जरूर ही पढ़ा होगा, रिट का जो टाइप था यहाँ पे, तो यहाँ पे किसके अंतर्गत आएगा? तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा संवैधानिक अधिकार भी है, संविधिक अधिकार है और ये फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार भी है, इसीलिए उपरोक्त यहाँ पे सभी होगा। किस उच्च न्यायालय ने यह फैसला दिया है कि एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना यहाँ पे गैर कानूनी हो जाएगा? किसने कहा है? तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय के द्वारा यह स्टेटमेंट दिया गया है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने रहमतुल्लाह बनाम स्टेट ऑफ यूपी, ये केस याद रखिएगा पूछा जा सकता है। रहमतुल्लाह बनाम स्टेट ऑफ यूपी 1994 के मामले में यह निर्णय दिया गया था यह विधि के उपबंधों को विफल करने के उद्देश्य से तीन बार कहकर तलाक किया जाता है, उन्हें लिया जाता है, तो ऐसा तलाक गैर कानूनी होगा। देखिए मामला बहुत पहले से चल रहा था। अंडमान एवं निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किस एक का यहाँ पे क्षेत्राधिकार है? वो यहाँ पे हो जाएगा कोलकाता। कहाँ पे? कोलकाता। तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर कोलकाता उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है, जिसकी सर्किट बेंच यहाँ पे पोर्ट ब्लेयर में दिया गया है, क्योंकि वहाँ के लोग ठीक है बहुत दिक्कत होगा आने जाने में, तो एक यहाँ पे ब्रांच के रूप में यहाँ पे बैठा दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से कौन एक से अधिक राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए है? कौन है यहाँ पे? वो हो जाएगा यहाँ पे बम्बई। बम्बई उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार महाराष्ट्र, दादर एवं नगर हवेली, गोवा, दमन व दीव तक यहाँ पे स्थित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य का अपना उच्च न्यायालय यहाँ पे नहीं है? तो यहाँ पे देखिए उड़ीसा है, सिक्किम है, हिमाचल प्रदेश है और मणिपुर है। ठीक है, यहाँ पे ठीक है इसका ऑप्शन यहाँ पे स्टार लगा दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे देख पा रहे मोर देन ठीक है वन ऑप्शन करेक्ट होगा। 2008 में छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन बने थे? उनका नाम था राजीव गुप्ता। ये बहुत पुराना प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किन राज्यों में मार्च 2013 में उच्च न्यायालय स्थापित किए गए? मार्च 2013 में जो उच्च न्यायालय स्थापित किया गया था, यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा मेघालय और त्रिपुरा में किया गया था। तो यहाँ पे करेक्ट उत्तर बी।
नेक्स्ट, भारत के कितने उच्च न्यायालयों की अधिकारिता में एक से अधिक यहाँ पे राज्य मौजूद है? इसका भी जो करेक्ट उत्तर यहाँ पे स्टार यहाँ पे लगा दिया गया है, देख पा रहे हैं। संघ राज्य क्षेत्रों को छोड़ दिया जाए तो चार ऐसे उच्च न्यायालय हैं जिनके अधिकारिता क्षेत्र में एक से अधिक राज्य हैं। जैसे गुवाहाटी उच्च न्यायालय में देखा जाए, अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मिजोरम, यहाँ पे सबकी यहाँ पे गुवाहाटी में सुनवाई होती है। उसी तरीके से मुंबई उच्च न्यायालय है, महाराष्ट्र और गोवा, पंजाब एवं हरियाणा में पंजाब और मतलब हरियाणा की होती है, तेलंगाना एवं आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना की होती है। नेक्स्ट, जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु लेख जारी करता है तो उसे क्या कहते हैं? देखिए, किसी व्यक्ति अथवा संस्था को, ध्यान रखिएगा, किसी व्यक्ति और यहाँ पे संस्था को दिया गया है, तो इसमें तो बंदी प्रत्यक्षकरण एकदम नहीं आएगा, इसमें आएगा यहाँ पे परमादेश, ध्यान रखिएगा परमादेश। निम्न में से कौन सा राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार यहाँ पे नहीं है? वो हो जाएगा परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार नहीं है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन एक रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दिशा में लागू की जाती है? अब न्यायालय से यहाँ पे संबंधित जो रॉट है, रिट है, इसको बोलते हैं प्रतिषेध, प्रोहिबिशन इसको बोला जाता है। नेक्स्ट, किसी एक, एक उच्च अधिकारी प्राप्त न्यायालय द्वारा उत्प्रेषण सर्टियोरेरी रिट यहाँ पे जारी किया जाता है, किस कंडीशन में? तो एक अधीनस्थ न्यायालय को वह पुनरीक्षण माने रिव्यू हेतु एक मामले में विशेष की कार्यवाही का भी लेख उन्हें हस्तांतरित कर दे, अर्थात यहाँ पे जुडिशियल रिव्यू के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। यहाँ पे जो भी अधीनस्थ न्यायालय होगा उसके द्वारा जो निर्णय लिया गया होगा या फिर अगर उसने, उसने अपने विशेष अधिकार क्षेत्र से बाहर काम किया होगा तो ऊपर के, ठीक है, यहाँ पे जो भी कोर्ट होंगे वो डायरेक्ट यहाँ पे, ठीक है, सुनवाई कर सकते हैं या फिर उसको हस्तांतरण करना पड़ेगा। नेक्स्ट, निम्न में कौन सी एक याचिका अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण करती है? वो परीक्षण करती है उत्प्रेषण, ध्यान रखिएगा उत्प्रेषण। उत्प्रेषण एवं प्रतिषेध याचिकाएं अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण करती है। जब अधीनस्थ न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर किसी विषय पर सुनवाई करता है तो ऊपरी न्यायालय प्रतिषेध याचिका द्वारा मामले को अपने पास मंगा लेता है। नेक्स्ट 25, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक कथन तथा दूसरे का यहाँ पे कारण कहा गया है। देखते हैं क्या है कथन में। न्यायालय के आदेशों की जानबूझकर अवज्ञा करना या उनका पालन न करना तथा न्यायिक व्यवहार के बारे में अनादर सूचक भाषा का प्रयोग करना न्यायालय की अवमानना की कोटि में आता है। बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट, न्यायिक सक्रियतावाद न्यायपालिका को अवमाननापूर्ण व्यवहार को दंडित करने के दंडात्मक अधिकार दिए बिना कार्यान्वित यहाँ पे नहीं किया जा सकता। ये भी बिल्कुल सही है, लेकिन कारण जो है कथन की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, इसीलिए इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सही उत्तर निम्न कूट की सहायता से चुनिए। कथन एक, जनहित याचिका जन सहयोगी नागरिकों को न्यायालय तक जाने की स्वीकृति देता है, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। कारण, जन सहयोगी व्यक्ति उस व्यक्ति के लिए जन न्याय की मांग सके जो किसी कारण से न्यायालय तक पहुंच पाने में असमर्थ है, ये भी बिल्कुल सही है। अर्थात यहाँ पे बात की जा रही है न्याय, और न्याय कहाँ मिलेगा, न्यायालय में मिलेगा। तो यहाँ पे पीआईएल का इसमें इंपॉर्टेंट रोल है, इसीलिए कारण कथन की सही व्याख्या कर रहा है, अर्थात करेक्ट यहाँ पे उत्तर हो जाएगा ए। नेक्स्ट 27 नंबर कथन, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण क्षेत्र यहाँ पे सीमित है। न्यायिक क्षेत्र कह रहा है कि पुनरीक्षण क्षेत्र यहाँ पे क्या है, सीमित है, ये करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट कारण, भारतीय संविधान उधार वस्तुओं से, ठीक है, भरा यहाँ पे थैला है, तो भारतीय ऐसा इंजाम लगता ही है, ठीक है, उधार वस्तुओं से भरा थैला है, क्योंकि बहुत सारे संविधान में हमारे देश में जो मौजूद है उसका अन्य देशों से कुछ न कुछ यहाँ पे लिया गया है, इसीलिए यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा। पहला तो गलत है, लेकिन आर यहाँ पे सत्य है, तो डी यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर क्या करना है, आपको विचार करना है और दिए गए कूटों से सही उत्तर का चयन करना है। आइए देखते हैं यहाँ पे करेक्ट उत्तर कौन होगा। भारतीय नागरिकों के अधिकारों को संरक्षित करने में उच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय की अपेक्षा बढ़िया स्थिति में है। अब ध्यान रखिए, भारतीय नागरिकों के अधिकारों को संरक्षित करने में उच्च न्यायालय जो है सर्वोच्च न्यायालय की अपेक्षा बहुत बढ़िया स्थिति में, बिल्कुल ये करेक्ट स्टेटमेंट है। सर्वोच्च न्यायालय केवल मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए ही परामर्श यहाँ पे दे सकता है, ये भी बिल्कुल यहाँ पे सही है। तो इसीलिए यहाँ पे, ठीक है, परमादेश जारी कर सकता है, इसीलिए हाई कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट से बेहतरीन अवस्था में मौजूद है। इसीलिए यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण यहाँ पे है। नेक्स्ट 29, बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का विवाद जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय के समक्ष है, इस प्रकार है। यहाँ पे क्या यहाँ पे किया गया था बाबरी मस्जिद को लेके, वो किया गया था स्वत्व अधिकार मुकदमा, इसको टाइटल सूट यहाँ पे बोलते हैं, टाइटल सूट के रूप में इसे जान सकते हैं। बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का विवाद इलाहाबाद उच्च न्यायालय के समक्ष स्वत्व अधिकार मुकदमे के रूप में प्रस्तुत किया गया है, जिसमें दो समुदायों ने बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि की जमीन एवं संपत्ति पर अपने अपने दावे पेश किए हैं।
नेक्स्ट थर्टी नंबर, जिला न्यायाधीश शब्द संविधान के किस अनुच्छेद में आया हुआ है? ये यहाँ पे अनुच्छेद में आया हुआ है 233 के अंतर्गत यहाँ पे आया गया है। तो भारतीय संविधान के भाग सिक्स के अध्याय सिक्स के, ठीक है, अनुच्छेद 233 में जिला न्यायाधीश डिस्ट्रिक्ट जज शब्द का उल्लेख किया गया है, जिसके अंतर्गत जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। नेक्स्ट, भारत के संविधान के अनुसार जिला न्यायाधीश अभिव्यक्ति के अंतर्गत यहाँ पे सम्मिलित नहीं होगा, उसमें क्या होगा करेक्ट उत्तर अधिकरण यहाँ पे न्यायाधीश के रूप में। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए रीति उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की रीति के ही क्या है, ये समान है, तो उसी के क्या है रीति के समान है, बिल्कुल सही है। उच्च न्यायालय का कोई अस्थायी न्यायाधीश अपने पद से सेवानिवृत्त के पश्चात भारत में किसी भी न्यायालय या किसी प्राधिकार के समक्ष अभिवेचन यहाँ पे नहीं कर सकता है, ऐसा गलत है। उच्च न्यायालय के ऊपर उच्चतम न्यायालय भी होता है। करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे केवल एक। नेक्स्ट थर्टी थ्री, एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र संबोधित करता है, किसको त्याग पत्र संबोधित करता है? तो करता है राष्ट्रपति को, ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति को करता है। नेक्स्ट, किस न्यायमूर्ति के खिलाफ 2011 में राज्यसभा ने महाभियोग का प्रस्ताव पास किया, किंतु अपने बचाव के लिए उसने लोकसभा द्वारा उसी प्रस्ताव के पास होने के पूर्व यहाँ पे त्याग पत्र दे दिया? ये उस महत्व, ठीक है, उसका नाम बताना है, नाम है यहाँ पे न्यायमूर्ति सौमित्र सेन पर। कोलकाता उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति सौमित्र सेन पर फंड का दुरुपयोग करने के कारण वर्ष 2011 में राज्यसभा ने महाभियोग प्रस्ताव पेश किया। स्वतंत्र भारत में किसी न्यायमूर्ति के खिलाफ ऐसा प्रस्ताव पेश होने का यह पहला मामला है। यही प्रस्ताव पुनः लोकसभा में 5 एवं 6 दिसंबर 2011 को पेश किया गया, किंतु इससे पूर्व 1 सितंबर 2011 को उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। भारत में चलित न्याय मोबाइल कोर्ट, इसका मानस पुत्र कौन है? किसके समय ये लाया गया था? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के समय लाया गया था। सबसे पहले देख पा रहे हरियाणा में, ठीक है, यहाँ पे मेवात जिले में स्थित पुन्हाना, ध्यान रखिएगा पुन्हाना। प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाए रखकर जा रखा जा सकता है। टाइम पीरियड बताना है, तीन माह तक यहाँ पे रखा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। संविधान के अनुच्छेद, ठीक है, 22 का सब आर्टिकल 4 के अनुसार यहाँ पे, ठीक है, अब ये 22 है यहाँ पे फंडामेंटल राइट से संबंधित।
विधि आयोग के किस अध्यक्ष ने अपनी रिपोर्ट में समर्थन किया है कि प्रत्येक उच्च न्यायालय के एक तिहाई न्यायाधीश दूसरे राज्य से होने चाहिए? तो न्यायाधीश एच आर खन्ना के द्वारा, ध्यान रखिएगा, न्यायाधीश एच आर खन्ना के द्वारा। लोक अदालत के संबंध संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक यहाँ पे सही है? किसके संदर्भ में? तो लोक अदालत के। लोक अदालतों की अधिकारिता मुकदमा दायर करने से पहले के मामलों का निपटारा करने की है और उन मामलों का नहीं है जो किसी न्यायालय में यहाँ पे लंबित हो। ध्यान रखिएगा, किसी न्यायालय में लंबित हो, तो यहाँ पे गलत है ये। लोक अदालत लोक अदालत ऐसे मामलों का निपटारा कर सकती है जो सिविल न कि आपराधिक प्रकृति के है, ये भी बिल्कुल गलत है। प्रत्येक लोक अदालत में केवल सेवारत अथवा सेवानिवृत्त न्यायिक अधिकारी ही नियुक्त हो सकते हैं, कोई अन्य व्यक्ति नहीं, ये भी बिल्कुल यहाँ पे गलत है। उपयुक्त सॉरी यहाँ पे उपयुक्त में से कोई सा कथन यहाँ पे सही नहीं है, तो करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? डी। नेक्स्ट, ग्राम न्यायालय अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा यहाँ पे सही है? इस अधिनियम के अनुसार ग्राम न्यायालय केवल सिविल मामले की सुनवाई कर सकता है, आपराधिक मामलों की सुनवाई नहीं कर सकता है। बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। सॉरी, कौन से कह रहा है क्या है यहाँ पे, कौन से सही है, ठीक है, तो ये दोनों कर सकता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ग्राम न्यायालय दोनों, सिविल या फिर आपराधिक, सॉरी सॉरी ठीक है, एक मिनट। इस अधिनियम के अनुसार ग्यारह सॉरी ग्राम न्यायालय केवल सिविल मामले की सुनवाई कर सकता है, केवल सिविल मामले की सुनवाई कर सकता है, आपराधिक मामलों की यह सुनवाई नहीं कर सकता है। तो ये करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है क्योंकि आपराधिक मामलों की भी सुनवाई कर सकता है, इसीलिए मुझे लगा कि ठीक है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। यह अधिनियम स्थानीय सामाजिक सक्रियतावादियों को मध्यस्थ सुलहकर्ता के रूप में स्वीकार करता है। तो ये मीडिएटर के रूप में चाहे किसी भी तरह का मामला हो, अगर दो लोग मान जाते हैं तो बहुत ही ठीक है, अच्छा काम करता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा केवल और केवल यहाँ पे दो। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज का एमसीक्यू प्लस लेक्चर यहीं कंप्लीट होता है। Thanks for watching, जय हिंद।